पवन तनय संकट हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित। रिदय बसहु सुरभू बोलिये राम दूत बजरंग बली की जै। भक्त जनों आप और हम और सारी त्रिलों की ये जानते हैं कि इस श्रिष्टी में प्रभू राम जी का सबसे बड़ा भक्त यदि कोई हैं तो वो हैं बजरंग बली हनुमान। रामायन में भी सुंदर कांड में गोस्वामी तुलसीदास जी ने श्री हनुमान जी की लीलाओं का वर्णन किया है। जिससे बार बार यही ग्यात होता है कि श्री हनुमान जी प्रभू राम के काज बनाते आएं। परंतु भक्तूं आज मैं आपको श्री बजरंग बली के हृदय के उद्गार इस संगीत मैं गाथा के माध्यम से सुनाने जा रहा हूँ। जिससे आपको एक बार फिर ग्यात हो जाएगा कि ध्रिलोकी में श्री राम जी का हनुमान जी से बढ़कर कोई दूजा भक्त नहीं है। तो एक बार फिर सच्ची श्रद्धा से मेरे साथ बोलिए बुलिए सियापति राम चंद्र महराज की जय। मेरा आपकी के पासे सब काम हो रहा है। मेरा आपकी के पासे सब काम हो रहा है। करते है राम राजा मेरा नाम हो रहा है। करते है राम राजा मेरा नाम हो रहा है। मेरा आपकी के पासे सब काम हो रहा है। मेरा आपकी के पासे सब काम हो रहा है। श्रे हनुमान जी प्रभु राम जी के चर्णों का ध्यान लगाते हुए। कि हे प्रभु सभी मुझे सिया मा की सुधी लाने वाला लंका चलाने वाला मानते हैं। परंतु सत्य जो केवल ये है प्रभु कि भगवन मैंने सौयोजन समुंद्र लांगा तो मेरे मुख में आपके नाम की मुद्रिका थी। जिसकी ताकत से मैंने सुर्सा का मुकाबला किया और लंका नगरी पहुच गया था भगवन। भला मुझ में ऐसा बल कहा था ये तो आपके नाम की ही शक्ती थी। और जब मैंने लंकिनी को मारा तो भगवन वो मुझे जाते जाते ऐसा ज्यान दे गई जो बड़े बड़े ज्यानी भी नहीं दे सकते थे। कहे गई प्रबसी नगर कीजे सब काजा हृदय धारी कौसल पुर राजा। अर्थात लंका में प्रवेश करो बजरंग सारे काज करो परंतु हृदय में राम रगुराई का ध्यान सदा ही रखना। जो ना देते शक्त मुझे को लंका में जाना पाता। सिया सुध में लाना पाता। जय जय श्री राम कहके सब काम हो रहा है। जय जय श्री राम कहके सब काम हो रहा है। मेरा आपती पे पासे सब काम हो रहा है। आगे श्री हनुमान जी कहते हैं कि हे प्रभू करते आपो और नाम मेरा करवाते हो। मुझे कहते हैं कि हनुमान बूटी लाए तो भाई लखन के प्रान बचे। परन्तु ये सब क्या जानते हैं कि ये सब तो आप ही की लीला थी। आप चाहते थे कि मैं काल लेमी का वद्ध करूँ। आप ये भी चाहते थे कि मैं भाई भरत से मिलूं। और आपका संदेशा उन तक पहुचाऊं। आप ये भी चाहते थे भगवन कि हिमालय परवत की दिव्वे जड़ी बूटियां लंका वासियों के हित में भी कामा। आपका मुझ पर अपार प्यार और अपार क्रिपाती प्रभू। तभी तो मैं बूटी वाला परवत देकर आया। और स्वयम शेशना के अवदार श्री लक्षमन जी के प्राणों की रक्षा हुई। जै जै श्री राम कहके मैंने उठाया परवत। तिर दे में आप ही थे थे आप मेरी ताकत। लक्षमन जी लाया तुमने मेरा नाम हो रहा है। मेरा अपती के पासे सब काम हो रहा है। नैनों में प्रेम के अश्रु भरकर श्री हनमान जी आगे कहते हैं। प्रभू सब मुझे श्रे देते हैं कि मैं आपके प्राणों के रक्षन हे तु। श्री गरुड जी को लेकर आया जिससे आपका नागपाश का बंधन कट गया। मैं पाताल गया और अहिरामन का वदकर एक बार फिर आपके प्राणों को बचाने वाला बना। परन्तु यह सब नहीं जानते थे कि ये सारी लीला तो आप ही की है। आप चाहते थे कि गरुड जी को अपनी गती का जो अहंकार था उस अहंकार का नाश हो। आप चाहते थे कि धर्ती के साथ साथ पाताल लोग भी असुरों के भय से मुक्त हो। इसी लिए मुझे पाता लोग भेजाता प्रभू ये सब आपकी लीला है ये सब आपकी गिक्रपा है फी प्रेर ना तिहारी शिगर उड को मैं थलाया फी प्रेर ना तिहारी शिगर उड को मैं थलाया ये पल ही था तिहारा अहिरावन संधारा लीला दिखाए तुम ही मेरा नाम हो रहा है लेला दिखाए तुम ही मेरा नाम हो रहा है मेरा अपती है पासे सब काम हो रहा है मेरा अपती है पासे सब काम हो रहा है मैं तो केवल शरीर हूँ मेरे राम परन्तु मेरे अंदर जो प्रान है उनका आधार तो आप ही हो प्रभू आप दी की आज्या से भग्वन मैं इस घंगोर कल्यूग में आपके भक्तों के कस्ट मिटाने है तुम आज भी यहां धरा पर उपस्तित हूँ भग्वन परन्तु अब मैं और मेरी अखियां अनन्य भक्तों के साथ आपके दर्शनों को दरस गई है प्रभू शीव एक बार फिर कल्की अवतार लेकर इस धरा पर पधारिये प्रभू और अपने भक्त जनों के साथ साथ मुझ जैसे तुछ भक्त को भी अपने दर्शन देकर कृतात कीजिए आजाईए मेरे राम आजाईए इस धरती पर अफ्तार लेकर एक बार फिर आजाईए प्रभू तेरे नाम का है भगवन चंदन तिलक लगाया तेरे नाम का है भगवन दर्शन दिखाओ स्वामी चरणों में दास आया दर्शन को तरसे अखिया अनुमान रो रहा है दर्शन को तरसे अखिया अनुमान रो रहा है मेरा आपती पे पासे सब काम हो रहा है मेरा आपती पे पासे सब काम हो रहा है ब शुमान रहा है मेरा आपत unde पे दुमान रहा है अनुमान रहा है